वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक कार्यालय में शिकायत लेकर आया ये व्यक्ति कोसी कला के कोटवन क्षेत्र का रहने वाला धर्मपाल है, जिसने कोटवन के रहने वाले नामजद लोगों के खिलाफ शिकायती पत्र देते हुए कार्यवाही की मांग की। फरियाद लेकर आए धर्मपाल का कहना है कि कोटवन क्षेत्र में स्थित एक फैक्ट्री संचालक द्वारा उसे अपने झांसे में लिया गया और उसके बाद उसके कहे अनुसार धर्मपाल ने एक गाड़ी फाइनेंस करा ली, लेकिन फैक्ट्री संचालक द्वारा धर्मपाल को अपने यहां नौकरी पर कुछ माह के लिए रख लिया गया और उसके बाद भगा दिया गया। फैक्ट्री संचालक द्वारा धर्मपाल को नौकरी से निकाले जाने के बाद उसके सामने भुखमरी का संकट मंडरा गया है और वो फाइनेंस कराई गई गाड़ी की किस्त भी नहीं चुका पा रहा है, जिसके लिए धर्मपाल ने कई बार फैक्ट्री संचालक से नौकरी पर रखने के लिए गुहार भी लगाई, लेकिन फैक्ट्री संचालक द्वारा उसके साथ मारपीट कर उसे भगा दिया गया, जिसकी शिकायत लेकर पीड़ित धर्मपाल स्थानीय पुलिस के पास गया, लेकिन स्थानीय पुलिस द्वारा भी उक्त मामले में कोई कार्यवाही नहीं की गई। न्याय पाने के लिए धर्मपाल दर दर की ठोकरें खा रहा है और इसी शिकायत को लेकर आज धर्मपाल वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक कार्यालय पहुंचा, जहां उसने फैक्ट्री संचालक के खिलाफ शिकायती पत्र देकर कार्यवाही की मांग की।
हाँ भैया,
मेरा नाम धर्मपाल, कोसी कला से।
धर्मपाल कहाँ से आए हो? कोसी कला से। क्या शिकायत लेके आए हो?
जी मेरी एक गाड़ी लगवाई थी, कोटवन के डिस्ट्रीब्यूटर हैं छाता में, अमृतलाल भगत जी, तो उनकी शिव शक्ति नाम से एजेंसी है साहब।
क्या नाम? हम्म
उन्होंने मुझसे कहा कि आप बेरोजगार हो, आप एक गाड़ी ले लीजिए। मैंने साहब एक गाड़ी ले ली, कर्जा करके श्री राम से फाइनेंस करवाया।
हम्म
अब मैंने एक आध महीना तो मुझे 2-2 4-4 5-5 हज़ार रुपये दिए।
हम्म
बन की अब तो ज़रूरत तो ना है। मैंने कहा साहब मुझे ज़रूरत है, मेरी सिस्टर की शादी है, जब मुझे ज़रूरत पड़ेगी बन तो इकट्ठे एक बार में दे देंगे।
हम्म
अभी हम पे तंगी चल रही है, हमारा लोन पास होने वाला हो।
हम्म
अब साहब ऐसी झांसेबाजी देते रहे, मुझे उनको विश्वास हो, लिखा पढ़ी कोई मेरे पास है, कोई सबूत है ना, रिकॉर्डिंग है उनकी मेरे पास, एक चेक भी दियो उनने, पर पैसा ना दे रहे।
हम्म हम्म हम्म।
पंच पंचायत जुड़ रही, अब धमकी दे, मैं कभी जाऊँ तो मारने की धमकी दें।
तो फिर आपने अपने नज़दीकी थाने में
मैंने नज़दीकी थाने में एप्लीकेशन दी, कोर्ट कोसी चौकी में दी, उन्होंने कोई सुनवाई नहीं की। कोटवन चौकी लगातार पिछले 3 महीने से बराबर जा रहा हूँ साहब।
क्या कहते हैं दरोगा जी?
दरोगा जी कहते मैंने की साहब वो एप्लीकेशन सुनवाई नहीं हुई, बन की अब के दे जाइए, अब के दे जाइए, 3-4 बार दिया आया हूँ। अब मैं जाता हूँ तो मुझे धमकाते हैं, मनसाले तेरा झूठा केस है, और मेरे सामने फ़ोन करेंगे वे जो कहते हैं मन की शाम को आके मिल लूँगा।
क्या कहते हैं? हम्म।
अब सब वे मिल लें, दरोगा पैसा दे जाएँ, अब हम पे पैसा है ना, हम तो पहले ही गरीब आदमी मजदूरी करें साहब।
तो अब आप यहाँ कप्तान साहब के पास आए हो, क्या क्या उम्मीद रखते हो?
हाँ जी, मैं उम्मीद रखता हूँ जी मेरी कहीं सुनवाई नहीं होगी, यहाँ सुनवाई होगी, ये उम्मीद रखता हूँ साहब मैं यहाँ से।